हेलो बच्चों, तो बात करने जा रहे हैं हम अगेन Salt Analysis का। इससे पहले जो भी लेक्चर नहीं देखे हैं आपको देखना पड़ेगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है। यदि आप इससे पहले नहीं देखे हैं तब आपको ये उतना मज़ा आने वाला नहीं है, क्योंकि देखिए पढ़ाई जो है एक सीक्वेंस होता है। जब तक हम लोग सीक्वेंस से नहीं बात करेंगे तब तक पढ़ाई में मज़ा आने वाला नहीं है। तो Salt Analysis, Salt Analysis को हम लोग दो पार्ट में स्टडी करते हैं। एक को Acid Radical के अंदर स्टडी करते हैं, दूसरा को बेस रेडिकल के अंदर स्टडी करते हैं। Acid Radical एसिड से आया हुआ चार्ज पार्टिकल है, बेस रेडिकल बेस से आया हुआ चार्ज पार्टिकल है। Acid Radical एनाइन होता है, बेस रेडिकल कैटाइन होता है। ये सारे का सारे बात को हम, अ, जीरो लेवल से अपर लेवल तक एक्सप्लेन कर दिए हैं। आप सबसे पहले उस, इससे ये देखने से पहले थोड़ा सा आप देख लेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा समझ में आएगा। वैसे हम प्रयास करते हैं जो प्रत्येक वीडियो में न्यू देखने वाले भी समझ जाएं। तो यहाँ पे Salt Analysis जो हम बात कर रहे हैं, जो Acid Radical, उस Acid Radical को तीन ग्रुप में डिवाइड किया गया। तो आज जो हम स्टडी करने वाले हैं बच्चों, वे, अ, Salt Analysis of, Salt Analysis of Acid Radical of group second, यानी किसका बात करने वाले हैं बच्चों, ग्रुप सेकंड का। अब सवाल है जो ग्रुप सेकंड हम लोग कहेंगे किसे, तो ग्रुप सेकंड में हम आपको समझाए थे जो किसी सॉल्ट को यदि हम कॉन्क एसिड से रिएक्शन करावें, या तो एच टू एस ओ फोर से या एच सी एल से, तो कॉन्क एसिड से रिएक्शन कराने के बाद यदि वोलेटाइल प्रोडक्ट देता है तो उसमें जो प्रेजेंट एनाइन है उसको हम कह देंगे जो वे क्या है, ए, ग्रुप सेकंड के अंदर रखे जाने वाला है, यानी सबों ने उसको ग्रुप सेकंड के अंदर रखे हैं। तो अब ये ग्रुप में सेकंड के अंदर कौन-कौन सा एनाइन है, इस बात का हम आपको अच्छी तरह से क्लियरिफिकेशन पहले दे दिए हैं। हम यहाँ पे डायरेक्ट जो है प्रीलिमिनरी टेस्ट से बात करेंगे। यदि हम फिर उसको लिखने लगेंगे तो आपको वही बात जो फिर जो है सो आपको क्या होगा, ए, वीडियो लेक्चर लंबा हो जाएगा। ठीक, तो सबसे पहले थोड़ा सा हम ग्रुप में कौन-कौन है इसको ले ही लेते हैं। तो देखिए आपको समझाए थे वहाँ पे, ए, कुछ टेक्निक से कांट, सिंह, सॉन्ग और दूसरा जो है सीबीआई ने नाइट्रेट और ऑक्जेलेट को पकड़ा। तो एग्जाम्पल हम दे देते हैं कौन-कौन, क्लोराइड, ब्रोमाइड, आयोडाइड, नाइट्रेट और C two O four oxalate. CBI ने नाइट्रेट और ऑक्जेलेट को पकड़ा। क्या याद रखिएगा, सीबीआई ने नाइट्रेट और ऑक्जेलेट को पकड़ा, यानी किस, ये सेकेंड ग्रुप के अंदर आ जाता है। तो सबसे पहले हम ये बात करेंगे जो preliminary test of group second. Preliminary मतलब क्या, primary, primary test of group second के अंदर बात करेंगे। तो प्रीलिमिनरी टेस्ट मेरे साथ साथ आप नोट बनाते जाइएगा, नोट बनाते जाइएगा तो फिर आपको याद करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जैसे जैसे हम बोल रहे हैं उसी तरह से आप भी मेरे साथ बोलिएगा तो आपको याद होते जाएगा। ये एक फ्लास्क है और इस फ्लास्क में हम लेते हैं सॉल्ट, ठीक, और इस सॉल्ट में हम इस पाइप के हेल्प से, जिसको ब्यूरेट कहा जाता है, इसके हेल्प से इसमें हम ऐड कर रहे हैं del sorry conc conc concentrated acid. Acid में एच सी एल यूज किया जाता है या नहीं तो H two S O four use किया जाता है। तो यहाँ से निकलने वाली जो गैस है, देखिए इसको आप यहाँ तक रखेंगे और ये थोड़ा सा गैस निकलने की रास्ता हम देंगे। तो निकलने वाली जो गैस है उस गैस का एनालाइज कर रहे हैं, ठीक। सबसे पहले हम गैस एनालाइज करते हैं एच सी एल के बारे में। हमको तो रटना पड़ेगा जो एच सी एल का क्या क्राइटेरिया है। यदि हम लोग एच सी एल का क्राइटेरिया याद रखेंगे तो जहाँ कहीं भी उस तरह का गैस इवॉल्व हो तो फीलिंग हम लोगों को आ जाएगा। तो सबसे पहले याद रखें एच सी एल क्या है, कलरलेस है। क्या है बच्चों? कलरलेस। और कलरलेस मतलब क्या? रंगहीन, यानी किसी प्रकार से कोई कलर नहीं होगा। पंजेंट स्मेल, Pungent smell मतलब आपको बहुत तीखा स्मेल, जैसा कि घर में हम लोग प्याज यदि काटे और प्याज यदि कोई काट भी रहा है, छील भी रहा है, तो देखिएगा लार्ज अमाउंट में, तो वहाँ पे एक स्मेल यानी कड़वाहट लगेगा, उसी को कहते हैं pungent smell. Give, give white fumes, fumes मतलब धुआं, with N H four O H, यानी व्हाइट फ्यूम के साथ जो है ये, अ, व्हाइट फ्यूम देगा, किसके साथ, N H four O H के साथ। तो यदि इतना क्राइटेरिया कोई फॉलो कर रहा है तो हम कहेंगे बच्चों ये क्या है, एच सी एल है। तो सबसे पहले यानी क्लोराइड टेस्ट के दौरान ये बात होगा। ब्रोमाइड टेस्ट, तो ब्रोमाइड टेस्ट में हम बात करेंगे ये बी आर टू, कैसे पहचानेंगे जो बी are to है, तो इसका कलर जो है रेडिश ब्राउन, यदि रेडिश ब्राउन कलर का वेपर मिले तो हम कहेंगे जो वहाँ पे ब्रोमीन है। फिर इसका भी जो स्मेल है ये क्या होता है बच्चों, पंजेंट स्मेल, ठीक। फिर यदि हमको रिएक्शन में इंटेंसिटी बढ़ाना होगा तो इसमें M N O two add कर देंगे, तो इसके बारे में हम आगे बात करेंगे। अगेन चलिए ब्रोमाइड हो गया, अब चलिए आयोडाइड। ये आयोडाइड जो है वायोलेट कलर का होता है, ये वायोलेट कलर। अब ये कलर सब आप क्या करेंगे, अब बहुत, अब हम लोग तो हाई इलेक्ट्रॉनिक में, में रहते हैं, तो आप थोड़ा सा यूट्यूब पे सर्च करके जो क-, या गूगल पे सर्च करके ये जो है कलर के बारे में देख लेंगे, थोड़ा पहचान लेंगे, ताकि आप लोगों को प्रैक्टिकल में कलर भी पूछ दिया जाता है, दिखा दिया जाएगा, कुछ ना कह करके दिखा दिया जाएगा, कहा जाएगा बताइए ये किसके जैसा है, तो वायोलेट कलर आप देख लेंगे, तो ये वायोलेट कलर होता है। आयोडाइड का भी हो गया टेस्ट। चलिए अब नाइट्रेट का बात करें। नाइट्रेट यदि हम लोग कोई साल्ट लेते हैं तो उस समय ये प्रीलिमिनरी टेस्ट के अंदर जो है एन ओ टू का इवोल्यूशन होगा, और ये एन ओ टू जो है कैसा होता है बच्चों, तो रेडिश ब्राउन, रेडिश ब्राउन। अब आप सोचेंगे सर जी इससे पहले तो आप ब्राउन कलर लिखे थे, तो बच्चों उस समय रिएक्शन भी तो अलग था, वहाँ हम डाइल्यूट से बात कर रहे थे, आज क्या बात कर रहे हैं, कॉन्क से बात कर रहे हैं, तो कलर में कुछ अंतर आ जाता है। तो ये रेडिश ब्राउन है।
ठीक, अब चलिए लास्ट में कौन बच गया, ऑक्जेलेट। तो ऑक्जेलेट के केस में CO और CO2 का मिक्सचर मिलेगा, और यदि CO और CO2, तो CO जो है और CO2 simply आप यूं समझिए, हम लोग सांस छोड़ते हैं, क्या कोई कलर हम लोगों को दिखाई पड़ता है? नहीं ना। तो क्या कहेंगे हम लोग बच्चों, कलरलेस, कलरलेस, ऑर्डरलेस, यानी उसका कोई गंध भी नहीं होता है, ऑर्डरलेस। और इस तरह का ये लाइम वाटर को मिल्की कर देता है, ये बात तो हम आपको पहले ही बता रखे हैं। Turn, turn lime water milky, milky. तो ये प्रीलिमिनरी टेस्ट है, यानी प्राइमरी टेस्ट है, ये सब हम लोगों को याद रखना पड़ेगा। हमसे डायरेक्ट पूछ लिया जाता है, जो बताइए जो NO2 का कलर कैसा है, तो हम लोग क्या कह देंगे, रेडिश ब्राउन, या ब्राउन ही आपको लिखा हुआ रहे ऑप्शन में। तो इस तरह से हम डिटेक्ट करेंगे। तो आप लोग इसको नोट कीजिए। इसके बाद हम क्या करेंगे, कन्फर्मेटरी टेस्ट बात करेंगे। लेकिन आप इससे पहले नहीं देखे हुए वीडियो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हम लिंक दे देते हैं, आप वहां से जाकर के जरूर देखें बच्चों। तो चलिए हम लोग बात करते हैं अब कन्फर्मेटरी टेस्ट का, और कन्फर्मेटरी टेस्ट भी उसी सीक्वेंस में बात करेंगे हम, जिस सीक्वेंस में आपको, ए, याद करने के लिए स्लोगन दिए हुए हैं उसी सीक्वेंस में। तो सबसे पहला जो पॉइंट है, सीबीआई ने नाइट्रेट ऑक्जेलेट को पकड़ा, तो test for Cl minus, Cl minus को क्या पढ़िएगा बच्चों, क्लोराइड। यानी किसी सॉल्ट में Cl minus है कि नहीं है, इस बात को चेक करना है। तो हम क्या करेंगे, सॉल्ट लेंगे, जैसा कि NaCl, NaCl को रिएक्शन कराएंगे H2SO4 के साथ, और H2SO4 कैसा होना चाहिए, कॉन्क होना चाहिए। तो ये याद रखना पड़ेगा, जो H C, H two S O four को NaCl के साथ रिएक्शन कराया जाए तो NaHSO4 और प्लस HCl gas का इवोल्यूशन होगा। अब जैसे ही इस गैस का इवोल्यूशन हो तो आपको क्राइटेरिया बता दिए, जो वे कलरलेस होता है, वे पंजेंट स्मेल होता है, उसको यदि हम अमोनियम हाइड्रोक्साइड से पास कराएंगे तो व्हाइट फ्यूम बनेगा। तो यहाँ अब हम क्या कराते हैं, इसको यदि N H four O H solution से पास कराएंगे तो यहाँ पे हमको क्या मिलेगा बच्चों, N H four C L ammonium chloride बनेगा, जिसका कलर क्या बोलिएगा, व्हाइट फ्यूम्स, मतलब उजला उजला धुआं सा बनेगा। और जैसे ही बन गया तो हम समझ जाएंगे जो यहाँ से इवॉल्व होने वाला गैस एच सी एल है। ठीक, चलिए दूसरा हम कन्फर्मेटरी टेस्ट बात करते हैं। ये तो फाइव फर्स्ट नंबर यानी ए रख देते हैं नेम, बी नंबर में सेम यही लीजिए N A C L plus H two S O four. अब इसमें हम ऐड करने जा रहे हैं एम एन ओ टू। जैसे ही आप M N O two add करेंगे तो प्रोडक्ट में बदलाव हो जाएगा, N A two S O four plus M N S O four plus C L two chlorine gas और प्लस एच टू ओ मिलेगा। ये जो क्लोरीन गैस है ये याद रखना पड़ेगा, जो ये ग्रीनिश येलो होता है, ये कैसा होता है बच्चों, ग्रीनिश येलो, मतलब ना ही ये पूरा येलो और ना ही ये पूरा हरा, तो इसीलिए इसको क्या कहा जाता है, ग्रीनिश येलो। तो ये ग्रीनिश येलो कंफर्म करता है जो लिया गया सॉल्ट में क्लोरीन प्रेजेंट है। अब क्लोरीन किस रूप में प्रेजेंट होगा, क्लोराइड के रूप में, और क्लोराइड क्या है, एक Acid Radical है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट जो है, यदि हम यानी ये सब का सब कंफर्म हो रहे हैं, NaCl को AgNO3 के साथ रिएक्शन कराइएगा इसके solution से, तो ये मिलेगा AgCl यानी PPT, white, white PPT, ठीक, precipitate. और साइड प्रोडक्ट और बनाना चाहिएगा तो NaNO3, लेकिन ये किस रूप में, solution के रूप में रहेगा। अब समझिए, यदि हम लोग इसको NH4OH से रिएक्शन करावें, किससे बच्चों, NH4OH से, तो ये जो AgCl है ये आसानी से डिजॉल्व होकर के एक इनसॉल्युबल साल्ट बना देता है। देखिए ऐसा होल ट्वाइस Cl ये बन जाता है। तो ये सब का सब यानी इंडिकेट करता है confirmatory test of chloride. Clear है? ये इस तरह से डाउनवर्ड मतलब क्या, precipitate व्हाइट पीपीटी। क्लियर है? तो इस तरह से हम लोग ये क्लोराइड का कॉन्फॉर्मेटरी टेस्ट बात कर रहे हैं। तो चलिए इसको आप नोट कर लीजिए और हमको आगे बढ़ना है। वैसे थोड़ा सा मेरे पास जगह है, उस जगह को हम यूज कर लें, एक और आगे हम टेस्ट बात कर लें। चलिए यहाँ पे बात कर लेते हैं डी में, क्रोमाइल क्लोराइड टेस्ट, ध्यान से, लेकिन इसमें नहीं हो पाएगा, पहले आप लोग नोट कर लीजिए, इसके बाद हम आगे बात करेंगे, नहीं तो जगह कम पड़ जाएगा। तो चलिए नेक्स्ट टेस्ट इसी क्लोराइड का बात करते हैं। D number chromyl chloride test, जिसको आप सिंपल में कह सकते हैं C C T, chromyl chloride test. इसमें हम क्या करते हैं, NaCl इतना तो फिक्स है जो हम लोग जो रीजेंट बात कर रहे हैं उसमें कॉन्क एसिड का इस्तेमाल करेंगे और कॉन्क एसिड में H two S O four का इस्तेमाल कर रहे हैं। अब ये K two C R two O seven potassium dichromate ले लेंगे। इतना को मिक्सिंग करने के बाद, मिलाने के बाद हमको मिलेगा C R O two C L two. और भी साइड प्रोडक्ट है, लेकिन यहाँ साइड प्रोडक्ट से कोई मतलब नहीं है। यही ये जो आप देख रहे हैं ये क्या है बच्चों, रेडिश ब्राउन कलर का, रेडिश ब्राउन कलर, ये वेपर के फॉर्म में रहता है, वेपर, ठीक। अब हम क्या करेंगे, इसको NaOH solution से रिएक्शन कराएंगे। तो जैसे ही हम NaOH से रिएक्शन करावें तो ये बदल जाएगा किस में, N A two C R O four में, N A two C R O four में। इसको ये जो सॉल्यूशन है ये, अ, येलो कलर का सॉल्यूशन बन जाएगा, येलो सॉल्यूशन, ठीक। अब देखते रहिए यहाँ पे हम क्या करते हैं, यदि इस येलो कलर सॉल्यूशन में हम ऐड कर दें कौन, P B O A C two, lead acetate, क्या पढ़िएगा इसको, लेड एसीटेट, ठीक। और दूसरा जो है इसी में हम ऐड कर दें एच टू ओ टू, H two O two hydrogen peroxide. तो यदि हम ये ऐड करेंगे तो देखिए ये बन जाएगा P B C R O four और ये एल ओ पी पी टी बन जाएगा, यानी precipitate बन जाएगा, ठीक। और यदि हम H two O two add कर दें तो ये बहुत जाना पहचाना कंपाउंड सी आर ओ फाइव जो कि ब्लू कलर वाला होता है, इसका precipitate मिलेगा। तो इस तरह से ये जो पूरे टेस्ट है इसको हम लोग किस नाम से जानेंगे, क्रोमाइल क्लोराइड टेस्ट। फिर से एक बार समझिए, जैसे ही आपसे पूछा जाए क्रोमाइल क्लोराइड टेस्ट तो सबसे पहले ये नाम से ही स्पष्ट है जो क्लोराइड का है, सिर्फ हमको ज़रूरत है जो यही है क्रोमाइल क्लोराइड। ये जो देख रहे हैं ये क्रोमाइल क्लोराइड है, ये इसका रेडिश ब्राउन वेपर होता है एन ए ओ एच से पास कराने के बाद ये solution सोडियम क्रोमेट बनता है। क्या पढ़िएगा इसको, सोडियम क्रोमेट। सोडियम क्रोमेट को लेड एसीटेट के साथ रिएक्शन कराएंगे तो लेड क्रोमेट बनता है जो कि येलो कलर का होता है, और एच टू ओ टू से रिएक्शन कराएंगे तो सी आर ओ फाइव जो कि ब्लू कलर का होता है। अब इसमें कुछ याद रखने वाली बात यह है, जो कुछ ऐसा साल्ट है जिसमें क्लोरीन होते हुए, क्लोराइड होते हुए पता ही नहीं चलेगा इस टेस्ट के द्वारा जो क्लोराइड है कि नहीं। यानी मेरे कहने का मतलब सीधा सीधा यूं कहें, जो कुछ ऐसा मेटल का क्लोराइड है जो क्रोमाइल क्लोराइड टेस्ट नहीं देता है, मतलब इस तरह से रिएक्शन कराने के बाद ये प्रोडक्ट का फॉर्मेशन नहीं होता है, यानी छुप जाता है। तो हम याद रखेंगे सिल्वर, सिल्वर लेड ए जी सुनो, ए जी सुनो टेक्निक है बाबू, सिल्वर ले टीन लेड एच जी, याद रखिएगा ए जी, ए जी सुनो प्यार हो गया, हो गया। तो, अ, सिल्वर लेड क्लोराइड, क्लोराइड इस सभी का chloride do not give C C test, यानी ये सब का सब सी, सी सी टेस्ट नहीं देगा। मतलब क्या, जैसे ए जी सी एल, यहाँ सी एल है लेकिन ये रिएक्शन यहाँ ए जी सी एल लीजिएगा एन ए के जगह पे तो ये ऐसा रिएक्शन नहीं देगा। S N C L four, ठीक, P B C L two, H G two C L two और H G C L two, तो ये सब का सब सी सी टेस्ट नहीं देगा।
तो इस तरह से हम क्लोराइड का टेस्ट कर लेंगे। जिस तरह से सेम हम क्लोराइड किए वैसा ही ब्रोमाइड भी होगा, वैसा ही आयोडाइड भी होगा। तो चलिए फटाफट इसको पहले आप नोट कीजिए, आगे बढ़ते हैं हम। तो टेस्ट फॉर ब्रोमाइड आयन, यानी हम क्या करें, कोई ब्रोमाइड लें, जैसा कि sodium bromide H two S O four से रिएक्शन करावें, कौन सा H two S O four, conc H two S O four. तो रिएक्शन कराने के बाद देखिए सबसे पहले बी are to product में मिलेगा, दूसरा N A H S O four मिलेगा, ठीक, तीसरा एस ओ टू मिलेगा, चौथा एच टू ओ मिलेगा। अब आपको हम समझा चुके हैं जो बी are to का किस तरह से कलर होता है। हम यहाँ पे बात करने जा रहे हैं, यदि बी are to है तो स्टार्च पेपर रखेंगे, जैसे ही स्टार्च पेपर रखेंगे उस वेपर के नज़दीक तो ये येलो कलर हो जाएगा पेपर। यदि येलो कलर हो जाएगा तो हम समझ जाएंगे जो ये जो वोलेटाइल वेपर है ये बी are to का है। ठीक, चलिए और इसमें हम if M N O two is added, यदि एम एन ओ टू क्या करें, ऐड करेंगे, then intensity of, intensity of B R two increases. B R two का इंटेंसिटी क्या होगा बच्चों, इंक्रीज कर जाएगा। मतलब सेम यही रिएक्शन एन ए बी आर को रिएक्शन कराइए conc H two S O four के साथ और साथ ही में रख दीजिए एम एन ओ टू, तो प्रोडक्ट बनेगा N A two S O four. ठीक, दूसरा प्रोडक्ट बन जाएगा M N S O four, तीसरा प्रोडक्ट बी are to और चौथा प्रोडक्ट एस ओ टू। ठीक, तो इस तरह से ये जो हम लोगों का प्रोडक्ट है, सॉरी एस ओ टू इसमें, इसमें नहीं बनेगा, एच टू ओ। तो इस तरह से यहाँ पे ये जो बी are to देख रहे हैं, इस रिएक्शन की अपेक्षा इसमें इंटेंसिटी, इंटेंसिटी मतलब क्या, उसका अमाउंट बढ़ जाएगा। किसके कारण बच्चों, एम एन ओ टू के कारण।
तो ये रिएक्शन और ये रिएक्शन लगभग सेम है, लेकिन नेम रख देते हैं ए बी सी नंबर में देखिए एन ए बी आर को रिएक्शन कराएंगे ए जी एन ओ थ्री, इससे पहले भी देखें तो क्या मिलेगा, ए जी बी आर मिलेगा और N A N O three मिलेगा। ठीक, अब ये जो ए जी बी आर है इसको हम, अ, N A N H four O H के साथ में डिजॉल्व कराएंगे तो वेरी डिफिकल्ट, यानी difficult to, difficult to dissolve, difficult से क्या होगा, डिजॉल्व होगा, लेकिन प्रोडक्ट वैसा ही बनेगा जैसा कि सिल्वर के केस में देखें, यानी ऐसा प्रोडक्ट बन जाएगा। तो ये सभी का सभी कन्फर्मेटरी टेस्ट है, किसका, ब्रोमाइड का। इसमें थोड़ा सा एक लेयर टेस्ट का बात करेंगे, तो पहले आप लोग इसको नोट कर लीजिए, फिर हम लेयर टेस्ट का बात करते हैं। ठीक, कर लिए। चलिए हम बात करते हैं लेयर टेस्ट का। तो सबसे पहले तो ये रट जाइए जो लेयर टेस्ट किसको किया जाता है, तो ये ब्रोमाइड को किया जाता है लेयर टेस्ट। यानी एक सवाल तो हम लोगों को इस तरह से ही पूछ लिया जाएगा। डी नंबर में लेयर टेस्ट, देखिए इसमें क्या करते हैं। इसमें हम क्या करेंगे, ये जो कोई सॉल्वेंट लेंगे जैसा कि C C L four organic solvent, C S two, और इसमें हम N A B R add कर देंगे। अब एन ए बी आर इसमें कंप्लीट डिजॉल्व नहीं हो पाता है। अब यहाँ पे हम C L two H two O यानी क्लोरीन वाटर ऐड करेंगे ड्रॉप के हेल्प से। जैसे ही हम ड्रॉप के हेल्प से ऐड करेंगे तो इसमें क्या होता है बच्चों, एक लेयर बन जाता है, एक लेयर बन जाता है। कैसा, तो ये ऑरेंज कलर का, ये ऑरेंज ब्राउन कलर का जो है क्या बन जाता है, एक लेयर। तो जैसे ही ऑरेंज ब्राउन कलर का लेयर बनता है और ऊपर आता है कलरलेस पार्ट, तो ये इंडिकेट कर देता है जो इसमें क्या है, ब्रोमाइड है। यदि हम इस रिएक्शन को देखें तो सी एल टू किसके साथ रिएक्शन करता होगा, एन ए बी आर के साथ, और ये बन जाएगा एन ए सी एल और प्लस बी are to. ठीक, यदि if C L two is excess, C L two is excess. यदि सी एल टू एक्सेस लिया जाएगा उस समय में क्या होगा, ये बी are to और C L two further reaction कर जाता है और बी आर सी एल बन जाता है, और ये कैसा होता है बच्चों, कलरलेस। तो ये हम लोगों से पूछ दिया जाता है, ठीक। तो चलिए हम अगला टेस्ट अब बात करते हैं जिसका नाम होगा आयोडाइड टेस्ट। इसको नोट कर लीजिए, स्क्रीनशॉट लीजिए तो ठीक ले लिए। तो चलिए हम बात कर लें अब तीसरा नंबर में। तीसरा नंबर क्या है बच्चों, थर्ड नंबर कर दीजिए, टेस्ट ऑफ आई माइनस यानी आयोडाइड। सेम आप ब्रोमाइड वाला कॉन्सेप्ट अप्लाई कीजिए। तो यहाँ पे हम क्या यूज करें, N A I H two S O four के साथ रिएक्शन कराएंगे, conc H two S O four, तो क्या बनेगा बच्चों, जैसा उसमें बना था सेम उसी तरह से N A two S O four बना था उसमें भी, ठीक, एस ओ टू बना था, ठीक, एच टू ओ और बहुत इम्पोर्टेंस आई टू। इस आई टू को यदि स्टार्च सॉल्यूशन से पास कराएंगे, बहुत फेमस, कई बार नाम ले लिए, स्टार्च सॉल्यूशन, तो ये कैसा कलर दे देगा, ब्लू। यदि ब्लू कलर दे दे तो हम लोग कहेंगे जो ये आयोडीन है। इसी तरह से एन ए आई में H two S O four add करें और plus M N O two, तो सेम याद हो गया, क्या बनेगा, N A two S O four plus plus M N S O four plus क्या बच्चों, एच टू ओ और प्लस क्या आई टू, दोनों में अंतर क्या है, इसमें आई टू का इंटेंसिटी बढ़ जाता है, ठीक। फिर चलिए नेक्स्ट, एन ए आई को ए जी एन ओ थ्री के साथ रिएक्शन कराइए, तो बताया है ना जो क्या बनेगा, ए जी आई बनेगा। और ए जी आई को N H four O H के साथ डिजॉल्व कराइए तो क्या बोल देंगे, इनसॉल्युबल, यानी इसमें किसी प्रकार से कोई सोलेबल नहीं होगा। तो देख लीजिए, सबसे पहले हम ए जी सी एल देखें, ए जी सी एल को N H four O H के साथ अमोनियम हाइड्रोक्साइड के साथ में डिजॉल्व कराए तो एक कॉम्प्लेक्स का निर्माण हुआ। लेकिन यदि N A B R, A G B R के साथ बात किए तो देखिए वहाँ डिफ़िकल्ट से बना, मतलब डिजॉल्व नहीं हो रहा था, और इसका मतलब इसमें किसी प्रकार से कोई रिएक्शन नहीं होगा। चलिए लेयर टेस्ट का बात करें, ये भी लेयर टेस्ट देता है। अगेन उसी तरह का बात होगा लेयर टेस्ट में। हम क्या करेंगे, ऑर्गेनिक सॉल्वेंट लेंगे जैसा कि सी सी एल फोर या सी एच टू, और इसमें एन ए आई को ऐड कर देंगे। और फिर यहाँ पे हम क्या करेंगे बच्चों, chlorine water, chlorine water add करेंगे। क्लोरीन वाटर ऐड करने के बाद यहाँ पे एक जो है इसमें भी लेयर बन जाता है, ये वायलेट कलर का लेयर, ये कलर याद रखना होगा, जो किस कलर का, वायलेट कलर का लेयर बन जाता है। अब इसमें हुआ क्या होगा, किस तरह से ये रिएक्शन हुआ होगा, ये देखना है। तो यहाँ पे ये देखिए, सी एल टू और एन ए आई को रिएक्शन करा रहे हैं, C L two plus N A I बन जाएगा N A C L plus I two. ठीक, यदि हम क्या करेंगे, क्लोरीन एक्सेस ले लेंगे, if C L two is excess, यदि इसको एक्सेस ले लिया जाए तो इस आई टू, सी एल टू और एच टू ओ का रिएक्शन होगा, यहाँ पे आयोडाइड और ये क्लोराइड बन जाता है सी एल माइनस, जो कि ये कलरलेस होता है, यानी ये कलरलेस। तो इस तरह से हम जो है क्लोराइड, ब्रोमाइड और आयोडाइड तीनों का टेस्ट बात कर लिए। अब आगे बात करेंगे, पहले आप लोग इसको नोट कीजिए। तो चलिए हम बात करते हैं टेस्ट ऑफ नाइट्रेट। तो नाइट्रेट को N A N O three, इसको रिएक्शन कराइए किसके साथ, H two S O four, कौन सा, conc H two S O four के साथ रिएक्शन। तो प्रोडक्ट मिलेगा N A H S O four अब plus H N O three. ध्यान दीजिए यहाँ पे बन रहा है नाइट्रिक एसिड, ये H N O three further जो है टूट जाता है किसमें, एन ओ टू में टूटता है, ऑक्सीजन में टूटता है, एच टू ओ में टूटता है, और ये कलर कैसा होता है, ब्राउन। ये दिखाने का अलग-अलग तरीका है। ये फर्दर पहले एन ओ में टूटता है, नेसेंट ऑक्सीजन में, डायरेक्ट हम एन ओ टू में भी तोड़ सकते हैं।
तो यहाँ पे ब्राउन कलर, यानी यदि हम लोग कोई साल्ट लिए, फिर वही कहानी है, जो कोई साल्ट लिए उसको H two S O four के साथ रिएक्शन कराएंगे और वे यदि ब्राउन कलर हमको मिल जाए तो समझ लेंगे जो उसमें नाइट्रेट है। यदि हम इसमें एन ओ टू के इंटेंसिटी को बढ़ाना चाह रहे हैं तो कॉपर ऐड करेंगे, यानी रिएक्शन तो यही होगा N A N O three plus H two S O four और सी यू। इस केस में क्या होगा बच्चों, एन ओ टू का इंटेंसिटी मोर, इंटेंसिटी ऑफ ये एन ओ टू बन जाएगा। बस इस किसके ऐड करने से, कॉपर के ऐड करने से, कॉपर और ऐड। ये मत पूछिए जो क्यों कैसे, ये इनऑर्गेनिक है, बहुत लंबी कहानी है। चलिए अब बहुत इंपॉर्टेंस हम बात कर लेते हैं ब्राउन रिंग टेस्ट। ध्यान से देखिएगा, ब्राउन रिंग टेस्ट। सबसे पहले ये टेस्ट किसका है, नाइट्रेट आयन का। इसी का नाम टेस्ट कर रहे हैं, नाइट्रेट आयन का। इसमें क्या करते हैं वे देखिए, एक टेस्ट ट्यूब जिसमें हम F E S O four plus N A N O three दोनों के मिक्सचर का solution लेते हैं। ठीक, अब इसमें दीवार के सहारे H two S O four add करते हैं, conc H two S O four. ये H two S O four इस दीवार के सहारे यहाँ पे जहाँ मिलेगा वहाँ पे एक रिंग का फॉर्मेशन हो जाता है, एक रिंग का फॉर्मेशन हो जाता है ऐसा। ये ब्राउन कलर रिंग बन जाता है। ठीक, इसीलिए इसका नाम ब्राउन रिंग टेस्ट है। अब ये ब्राउन रिंग में कौन सा कंपाउंड होता है, तो F E S O four dot N O, इसको भी कह सकते हैं आप nitroso, nitrosoferrous sulphate, nitrosoferrous sulphate कह सकते हैं। लेकिन रियल फार्मूला जो होता है वे इस तरह से F E H two O का whole five N O S O four, यही है। इसको हम लोग कहते हैं ब्राउन रिंग कॉम्प्लेक्स। ये कोऑर्डिनेशन में इसका बहुत ज़्यादा चर्चा है यहाँ पे, तब तक आप यही समझ लीजिए जो इसका ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस वन होता है, क्योंकि एन ओ पे प्लस वन होता है, यहाँ माइनस टू, यहाँ जीरो, तो प्लस वन, यानी आयरन का generally oxidation state plus two और प्लस थ्री होता है। लेकिन ब्राउन रिंग कॉम्प्लेक्स ही एक ऐसा है जहाँ पे हम लोग आयरन का ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस वन समझते हैं।
तो यहाँ पे इस को प्रिकॉशन, प्रिकॉशन क्या करेंगे, प्रिकॉशन मतलब ये जो टेस्ट यदि आप परफॉर्मेंस कर रहे हैं तो उस समय क्या प्रिकॉशन होना चाहिए, यानी freshly prepared, freshly prepared, prepared F E S O four use, ये ताज़ा ताज़ा बना हुआ, ताज़ा ताज़ा इसलिए क्योंकि ये बहुत हाईली रिएक्टिव है, ऑक्सीजन से रिएक्शन करके फेरिक सल्फेट में बदल जाता है। ठीक, दूसरा इसमें जो है नो सेकिंग, ना ही इसको हिलावें एंड हीटिंग, और ना ही इसको हीट करें, ना ही इसको कंटेनर को हिलावें और ना ही सेक करें। तो इस तरह से हम लोग ये जो है दो प्रिकॉशन रखेंगे। क्लियर है? तो इस तरह से नाइट्रेट टेस्ट कंप्लीट हो गया। तो चलिए अब अगला टेस्ट बात करते हैं। तो अगला टेस्ट है टेस्ट फॉर ऑक्जेलेट। अगेन हम लोग तो अब इसका रीजन समझिए गए हैं। मान लिया जाए N A two C two O four है, यही ऑक्जेलेट है, H two S O four से रिएक्शन करा रहे हैं। तो H two S O four से रिएक्शन करने के बाद क्या प्रोडक्ट बनेगा, N A two S O four, ठीक, दूसरा प्रोडक्ट एच टू ओ, तीसरा प्रोडक्ट सी ओ, चौथा प्रोडक्ट सी ओ टू, यानी इस दोनों गैस का क्या होता है, मिक्सचर होता है। और इस गैस का क्राइटेरिया हम बात कर लिए हैं, जो कलरलेस होता है, ऑर्डरलेस होता है, लेकिन ये ए, मिल्की लाइम वाटर से पास कराने के बाद मिल्की। अब इसका चलिए कॉन्फर्मेटरी टेस्ट कर लेते हैं। कॉन्फर्मेटरी टेस्ट, कॉन्फर्मेटरी टेस्ट में सोडियम ऑक्जेलेट को क्या पढ़िएगा, इसको C N A two C two O four का नाम क्या है बच्चों, सोडियम ऑक्जेलेट। इस सोडियम ऑक्जेलेट को C A C L two से रिएक्शन कराइए, ठीक, तो क्या बनेगा, एन ए सी एल बनेगा और फिर कैल्शियम ऑक्जेलेट का निर्माण होगा। ये कैल्शियम ऑक्जेलेट जो होता है कैसा होता है, white PPT, white PPT, यानी ये precipitate होता है, insoluble in ammonium oxalate, insoluble in ammonium ऑक्जेलेट, ठीक है। अब अगेन जो है एक टेस्ट है, मतलब इनसोलेबल अमोनियम ऑक्जेलेट में तो हम कह देंगे जो लिया गया कंपाउंड में क्या था, ऑक्जेलेट प्रेजेंट था। एक इसी में है K M N O four test, मतलब किसका, ऑक्जेलेट का ही बात कर रहे हैं। तो सबसे पहले इस कैल्शियम ऑक्जेलेट को किसके साथ रिएक्शन कराइए बच्चों, K M N O, sorry H two S O four से, H two S O four से रिएक्शन कराइए। तो H two S O four से रिएक्शन कराने के बाद ये बन जाएगा सी ए एस ओ फोर, और क्या बनेगा बच्चों, H two C two O four बनेगा, ठीक। अब अगेन आप के एम एन ओ फोर लीजिए और क्या समझे, थोड़ा हम खटाखट खींच ले जा रहे हैं, इसमें कोई ज़्यादा इंपॉर्टेंस नहीं है। यानी कैल्शियम ऑक्जेलेट को H two S O four, तो सी एस ओ फोर और ये ऑक्जेलिक एसिड का फॉर्मेशन हुआ। अगेन ये जो के एम एन ओ फोर है H two S O four के प्रेजेंस में, देखिए जब भी K M N O four K two C R two हो तो H two S O four वहाँ रहेगा ही, तो H two C two O four यानी ये हमको इससे मिला है, तो हमको बनेगा क्या, M N S O four. ये क्या हो जाता है, कलरलेस, इसका कलर बता दिए हैं आपको कैसा, पर्पल, और ये बदल जाता है कलरलेस। फिर ये क्या मिल जाता है बच्चों, K two C R two O seven C O plus कौन मिल गया, सी ओ टू और plus H two O, H two O plus C O two. तो इस तरह से हम कन्फर्म हो गए। फिर से एक बार देख लीजिए, थोड़ा सा स्पीड कर दिए थे। यानी टेस्ट फॉर ऑक्जेलेट, तो ऑक्जेलेट को H two S O four से रिएक्शन कराए तो ये दोनों गैस मिला, ठीक। अब हम कन्फर्मेटरी टेस्ट, यदि सोडियम ऑक्जेलेट को कैल्शियम क्लोराइड के साथ रिएक्शन कराएंगे तो व्हाइट पीपीटी बनेगा। K M N O four test, मतलब इसी को, ये कैल्शियम ऑक्जेलेट को H two S O four से रिएक्शन करा दीजिए तो ये ऑक्जेलिक एसिड बनेगा। ऑक्जेलिक एसिड को के एम एन ओ फोर से रिएक्शन कराइएगा तो फिर किसका फॉर्मेशन हो जाता है, कार्बन डाइऑक्साइड का फॉर्मेशन हो जाता है। तो इस तरह से हम लोग आज कंप्लीट कर लिए Acid Radical का Group 2। नेक्स्ट क्लास हम आपसे बात करेंगे Acid Radical का Group 3। तो इस तरह से हम Acid Radical हम लोगों का फिनिश्ड हो जाएगा। जो भी इससे पहले नहीं देखे हुए हैं पहले देखिए, उसके बाद ही आपको ये समझ में आएगा।